एक B.S.F. के अधिकारी के परिवार को समाज से निकालने का मामला सामने आया है जिसके बाद पत्ती ने S.P. और कलेक्टर से नियाई की गुहार लगाई है आपको बदा दे कि पिल्डिता का कहना है कि गाउं के लोग समाज में शामिल करने के नाम पर एक लाख रुपाई की मांग कर रहे हैं और पच्चिस हजार रुपाई पहले ही ले चुके हैं इदर अधिकारी का कहना है कि मामले की जाश की जाएगी और दोस्यों पर कड़ी करवाई की जाएगी अस्तों में ये बहुत गंबीर मामला है कि जो वेक्ती देश के सीमा पर 40 वर्सों तक खड़े होकर सेवा दिया और उसका परिवार पिछले 20 वर्सों से समाजिक वहिसकार का दंस जेल रहा है और इनके दोरा लगातार कई आवेदन पंचायत से लेकर के गाउं के आने लोगों तक और रिष्ट अदिकारियों को दी गई लेकिन आज तक कोई कारवाई नहीं हुआ मेरे को लगता है आटिकशी हुआ कोई बीमारी का पता नहीं हुआ मेरे को तो बहुत दुख है मुझे है नयाई चाहिए इसके लिए कुषी तरह नयाई चाहिए मुझे मेरे बच्चे जैसे दूसरों के बच्चे गाउं गर में खेलते कूटते हैं जवान होते हैं तो दोस्तों के यारी के साथ रहते हैं मेरे बच्चे कभी रह नहीं पाए Actually मेरे पापा B.S.F. में थे उसके बाउजूद उनके लास के लिए कोई नहीं आया कंधा देने कोई भी नहीं गाउं के तो आए ही नहीं उनको तो हमें से इसके पापा तो पापा गाउं में हमारे घर में हमारी बहु भी गई तो भी कोई नहीं आया और मामवे की घ्राश के बाद ही दोस्यों पर कारवाई होगी ऐसा जिम्मेदारों का कहना है और इसी पर सबस्वान कारी के लिए हमारे साथ में संबदाता मिथलिश दोप्ता चुर गया है मिथलिश क्या है पूरा मामला जी मैं आपको बता दू हूँ यह पूरा मामला जैस्पुर जिले के दोगड़ा चोकी छेतर के जुमाई को लगाओं का है यहां एक दिएसप का जवाद 40 साल तक देश का फेवा करता रहा और उसी परीवार को कुछ समाज के ठेकदारों ने मिलकर उसे समाज से ही बहिश्कार कर दिया 21 वर्ष तो पूरा परिवार समाज को बेदखल किया गया था समाज से जी मैं आपको बता दूँ कि दो एक ती कि आपसी जगरा थी जिसमें बेशएप की पत्नी ने बीच बचा करने के लिए गई थी और उसको लेकर के ये बात बिगरा और गाव के जितने भी समाजी के लोग वो जो है तरफा बैठक करके और पहसला कर दिये कि उन्हें समाज से बहिस्तार कर दिया गया है और इसकी शिकायत की गई थी तो अभी तक किसी तरह की कोई कारवाई हुई है जिए खिलाल पेडित परिवार जो है क्लेक्टर और एसपी से मामले की शिकायत की है और हमारी ब और हमलहीकल में पार करने के बाद कर दिया के इन्हें समाज से बहिस्कार दिया गया गया है वुथीय तक अभी तक कोई करवाई नहीं हुई है से पहले कंपलैड नहीं कि कि भुरीवार कई बार जो है प्रसासन से गुहार लगा चुकिहे और यह तक प्रिवार में दू हम लोगों ने आज तक समाज के साथ नहीं खेला है, नहीं पूदा है, हम समाज के साथ किसी भी कारिकरम में सामिल नहीं हुए हैं, हम स्रीप अपने घरों पर ही रह करके पूरी जिन्दगी जिये हैं। जिन लोगों ने उस परिवार को समाज से बेदखल किया है, उन पर तो कारवाई होनी ही चाहिए, साथ ही ऐसे जिम्मेदारों पर भी कारवाई होनी चाहिए, जिन से कई बार निया है कि गुहार लगाई, बावजूद, इस और किसी ने भी ध्यान नहीं दिया? बिलकुल आवाई होनी चाहिए और समाज के ब्रतितो कारवाई होना ही चाहिए, अपिड़ित परिवार लगातार कारवाई के बात कर रहे है जे, कलेक्टर और SP ने क्या कुछ कहा है, कब तक कैरवाई होगी? जे, कलेक्टर साथ सामारी बात नहीं हो पाई है, हलाकि SP साहब पूरे मामले पो जानकारी है उनको, और वो जो है लगातार कारवाई की बात कर रहे हैं. जे, पिडित परिवार क्या आश्रासन के बाद संतुष सो दिखाई दिया, क्योंकि 21 साल हो चुके हैं, कई बार गुहार लगा चुके हैं, बादुदिस के अभी तक तो किसी ने ध्यान नहीं दिया? अभी तक पिडित परिवार जो है, लगातार कारवाई को लेकर के दर-दर भाटक रहा है, उनको अभी तक संतोस नहीं है. किसी तरह की कोई आश्रा की किरन उनको जगी हो की नहीं, इस बात म्याय मिलेगा उनको? जी फिनाल अभी तक किसी बात की आथा किरन नहीं दगी है, और पिडित परिवार लगातार दर-दर भाटक रहा है आज तक. जी चली मिधलेशी, तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि कोई कारवाई होती है या नहीं, या फिर ये परिवार यूही दर-दर भाटकता रहता है, हमारे साथ में जुड़ने के लिए, बहुत शुक्रिया हमारे साथ में, राज की सोरी जुड़ गई है, पीडित है, बहु बेदखल कर दिया गया, और इससे पहले भी जैसे की सामने आया है जास में, कि आप कई बार नयाय की गुहार लगा चुगी हैं, बावतुर इसके अभी तक आपको नयाय नहीं मिला, जी मा, माम एक्शली हुआ ये है कि मतलब दो लोगों की लड़ाई हो रही थी, बगल में ही एक लड़के के साथ हो रहा था लड़ाई, वो दोड़ के, मारने दोड़ा रहा था नानी को, तो बस बचाने के लिए चली गई ममी, बस बचाने गई माम वो बात मतलब आगे बढ़ के इतने आगे तक बढ़ गई है अब की, मैं जब तक, जहां तक मैं जाना हूँ 20 वर कराना परता है लोगों को बुला के तो उसमें रोग दिया जाता है, मैं जब लोग आएंगे नहीं तो हम क्या खाएंगे तो इसको लेकर आप काफी बार कंप्लीन भी कर चुके हैं तो जिम्मेदार क्या कुछ कहते हैं, आपको किसी तरह कोई आश्वासन देते हैं, क्या इसको बेदाखल क्या गया है या इसके अलावा और भी परिवार हैं इसकाओ में ऐसे? नम हमारे गाओं में तो मुझे नहीं पता हमारा ही पता है, पहले हमारे साथ छे लोग थे मैं पर उनको किसी बहाने मिला लिये सबको, फिर हम अलग हो गए, बाकी हम अगल बगल से कहीं कहीं अभी हम को सुनने में आ रहा है कि और भी लोग हैं लेकिन उन लोग इस चीज से करवाई होगी और जो भी दोसी होंगे उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी तो क्या लगता है कि अब आपके अंदर कोई उमीद की किरण जागी है हम उमीद सेंही गए थो अव यही उमीद करते हैं कि यहीं गहां के हमारे साथ नहीं गाउंके हम मुझे लगता है vont फिछड़ा गाउं है और मुझे लगता है कि मॉली का जीने जीकार है पर मुझे हर जो है गाह है जो पिछड़ा वहाँ पर हर इंसान इस चीज को झेल रहा है यह जो समाज गहिस्थी था और यह मुझे मैं जो ममी को देखी हूँ बचपन से इस चीज से तड़पते हुए तो मैं फासी की सजाग से भी यह गया गुजरा है मतलब तील फासे मिन सान मर जाता है नाम लेकिन इसमें हमको एक एक पल हमको तड़पना पड़ता है नाम वो सिर्फ हम एहसास कर सकते हैं कोई प्रसाशन या कोई मुझे लगता पुलिस या फिर मुझे लगता है कि हमारे गाउं पंचाय जिनके साथ नहीं हुआ नाम वो नहीं चेल पाएगा नाम मैं मतलब नहीं समझ पाएगा जाए इस चीज को इसलिए कोई कारवाही इस पर नहीं होती हो पाती है भलकुल राच की शोरी जी हम एक्किस भी सभी में जी रहे हैं और अभी इस तरह के मामने सामने आ रहे हैं सामझे बहिशकार के अब आपकी क्या कुछ मांगए हैं आपने कई बार नयायी की गोहार लगाई ज़सा कि आपने बताया है अब आपकी क्या कुछ मांगे हैं? सामाजिक बहिशकार का मामला सामने आया है जश्पूर से क्या कुछ कहेंगे 21 साल हो चुके हैं कई बार ने आये कि गुहार भी लगा चुका है परिवार बावसुत इसके किसी भी जिम्मेदार ने सौर जिहान ने दिया जश्पूर अभी पिछले 700 सालों से पुरी दुनिया किसी सभी में जाने को तैयार है वहीं ये और 100 साल पीछे जाने की इस्तिती आ रही है ये अकेला मामला नहीं है समाजिक बहिसकार का जश्पूर का अगर गाउं का ब्रमण सर्वे किया जाए तो गाउं में सैकड़ों ऐसे मामले मिलेंगे जो इस तरह से लोग जेल रहे है और ये एक बहुत ही गंबीर विशे है कि इसके पीछे आखिर ऐसी क्या योजना है कि इसका सरीयंत्र है कौन ऐसा यहां पर हेटल साही कर चलाता है जो ऐसी साकत रखता है कि गाउं के लोगों को इस तरह से परिशान करता है वाद तो में इस विशे पर भी एक लंबा जांच करने की आउश्कता है एक तरफ हम डिजिटल इंडिया की बात तो करते हैं पर लोगों की जो सोच है उसको हम डेवलप नहीं कर पाया आज पी जी सोच का तो विशे अब इस्थानी लोगों के लिए हो सकता है लेकिन मुझे मेरा प्रस्ण यही है कि एक विशेश समुदाई जो जश्कूर में रहता है आखिर उसी समुदाई के अंदर ये बीमारी क्यों पहली है मैं आपको दो उदारन और बताऊंगा जश्कूर के पास मेरा टोली है 15 साल पहले एक फाजी जश्कूर आता है रिटायर हो करके और चुनाव लड़ने की तैयारी करता है और एक विशेश पार्टी से वो अपना नावांकन बरता है बाद में उसी इस्थान पर काम करने वा करता है tiếpर वे लोगों का एक मामिला है कि उसकी समस्ताव का कबրिस्तान का कोई भी शेय सा उसके कहेज में कबरिस्तान था यह वह वेक्ती इपना की विशार करना चाहता इस विशेश रूप से ताकिकात करने की जरूरत है। इस विशेश रूप से ताकिकात की जरूरत है। इस विशेश रूप से ताकिकात की जरूरत है। इस विशेश रूप से ताकिकात की जरूरत है। और कब तक इस परिवार को न्याय मिलेगा। और ये जिशेश रूप से अमारी जरूरत है। आप से उम्मीद करती हूँ कि 21 साल से जो न्याय नहीं मिला है वो अब इनको मिलेगा। करने के लिए बहुत सुक्री आपका। और हमारे साथ में तो आपको बता दे कि ये बामला 21 साल पुराना है। जहां एक परिवार को सामाजिक बहिश्कार कर दिया गया था। तो हमारे साथ में राम प्रिकाश पांडेची जुड़े हुए हैं जो कि समाज से भी हैं। राम प्रिकाश्ची आपने सुना अभी कलेक्टर से बात ही उनका कहना है कि जल्दी इस पर कारवाई होगी। मेरी आवास आप तक पहुश पारी राम प्रिकाश्ची। मेरे साथ में अभी कलेक्टर जुड़े हुए था उनका कहना है कि अभी मेरे संग्यान में यह माम लाया है और इस पर जल्दी कारवाई होगी। क्या कहेंगे। जी एक अच्छी पाहल हो सकता है कि कलेक्टर महुद इस पर संग्यान लेकर के और उन्हें ने आजिलाएं। संभवता वो लोग प्रसासन के वीसर तक सही डंग से पहुच नहीं पायते जब जो दिन पहले मेरे पास आये। तो मैंने क्लेक्टर और स्भी के नाम से एक अवेजन उनकी तरफ पे बनाया था। और ये खुशी की बात है कि क्लेक्टर मौद इस पर संग्यान ले रहे हैं। और उसे टी एल बैटरक में उसे मुद्दे को रखने की बात वो लिग करके दिये हैं। अब जल्दी मुझे पूरी उमिद है कि क्लेक्टर मौद इस समस्या का समधान करें। जे। चले राम प्रिकाश्ची हमारे साथ में जूड़ने के लिए बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ पर पीडिता भी जूड़ी हुई थी। राम की से ओरी थी। आपका भी बहुत शुक्रिया हमारे साथ में जूड़ने के लिए।